हाँ भाई, बज गया डंका या लंका लग गई, कुछ समझ में आया? मेरे को एक चीज समझ में नहीं आती, गोदी मीडिया खामोश क्यों है? क्या टनल से इकतालीस मजदूर निकाल दिए क्या? कितने दिन हो गए उनकी न्यूज, बस उन पर टीआरपी ले लेंगे, लेकिन उनके लिए करना क्या है वो नहीं करेंगे। हाँ, पाकिस्तान को रोज बर्बाद कर देती है गोदी मीडिया। गोदी मीडिया कहती है पाकिस्तान के पास आटा खरीदने के पैसे नहीं, फिर भारत को कैसे हरा के चला गया भाई वो? और हराया भी ऐसे नहीं, वन साइड हरा दिया। ना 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 ना, तुम्हारे क्रिकेट में या खेलों में नहीं, ऐसी जगह पे हराया है जो कि जहां पे देश का मान सम्मान बढ़ना चाहिए था वहां पे हार मिली है। हाँ विश्व गुरु है कोई जवाब? आप तो बोल रहे विश्व गुरु डंका बज रहा है, डंका, फिर ये डंका बजते बजते लंका कैसे लग गई भाई? खुद विश्व गुरु कहते हैं ना कि क्या अमेरिका क्या चाइना, हर जगह पे हमारा डंका बज रहा है। <clears throat> ओहो, डंका ऐसा डंका बजा कि लंका लगा दी भाई पाकिस्तान ने, लंका लगा दी। पहले तो है ना विश्व गुरु क्या कहता है, विश्व गुरु के ये डायलॉग मेरे को ना बार बार सुनने का दिल करता है। हमारा डंका बज रहा है अमेरिका तक, कोई आया साथ में? अमेरिका, चाइना, रूस, रूस हमारा सबसे अच्छा मित्र था, उससे भी संबंध खराब कर लिए। यूनेस्को, यूनेस्को के वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव होया भाई, वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव होया, अभी होया है, दो दिन पहले होया है। हम तो सोच रहे थे चलो गोदी मीडिया दिखाएगी। वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव था 2023 से लेकर 2025 तक वाइस प्रेसिडेंट चुना जाना था। वहां पे क्या होया, यूनेस्को के अंदर अट्ठावन देश है ना, अट्ठावन देश हैं, कितनी वोट मिली? चलो पहले सुनना, पहले तो ना इनको अंध भक्तों को ये भी बताना पड़ता है ना कि यूनेस्को चीज क्या है। यूनेस्को जो पाकिस्तान के हाथों में करारी हार, यूनेस्को संयुक्त राष्ट्र का ही शिक्षा, कला, संस्कृति और विरासत के मामलों का संगठन है, संयुक्त राष्ट्र का संगठन है, ये याद रखना। ये संगठन विश्व शांति के लिए भी काम करता है। यूनेस्को के एशिया पैसिफिक देशों के ग्रुप में 2023 से लेके और 2025 तक के टर्न के लिए वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव था, जिसमें पाकिस्तान के हाथों बड़ी करारी हार मिली भारत को। कितने वोट मिले? अड़तीस देशों ने समर्थन किया पाकिस्तान का और भारत के पक्ष में पड़े 18 वोट। अट्ठावन में से दो तो देश खड़े ही हो गए, अड़तीस देशों ने समर्थन कर दिया। फिर हमारी विदेश नीति क्या कर रही है भाई? कहां गई विदेश नीति? खत्म, टाटा बाय बाय। चाइना से हम लड़ नहीं, खुद विदेश मंत्री कहते हैं, विदेश मंत्री साहब कहते हैं हम चाइना से नहीं लड़ सकते, वो बहुत बड़ी अर्थव्यवस्था। अर्थव्यवस्था तो हमारी छोटी है क्या? हमारी छोटी है, लेकिन अर्थव्यवस्था की तो लंका लगा रखी है, लंका। थोड़ी बहुत अगर शर्म बाकी हो गोदी मीडिया, एक बार दिखाना वाइस प्रेसिडेंट के चुनाव में, यूनेस्को के वाइस प्रेसिडेंट के चुनाव में क्या हुआ, एक बार दिखा दो ना, ताकि इनकी आँख खुल जाए। ये जो चिंटू मिंटू सेना है, इसकी आँखें खुल जाए कि देश की लंका लगा दी भाई। लंका आने वाला तो ये वैसे भी नहीं है, ये तो भूल जाना कि तुम सोच रहे हो कि भाई दोबारा फिर 2024 में आएगा, नहीं आएगा। भले ही बीजेपी जीत गई ना तब भी नहीं आएगा ये तुम्हारा पापा चिंटू मिंटू हो, तुम्हारा पापा नहीं आएगा। इस है ना अंधभक्ति से बाहर निकलो और थोड़ा ना देश के लिए सोचना शुरू करो। कितने गर्व की बात होती है अगर यूनेस्को का वाइस प्रेसिडेंट हमारा देश चुना जाता तो, अगर भारत चुना जाता, कितने गर्व की बात थी, कितने प्राउड की बात थी। लेकिन उस प्राउड को मिट्टी में मिला दिया, मिट्टी में। और तुम यहाँ पे खुश हो, बस डंका बज रहा। डंका नहीं, पीपनी भी नहीं बज रही। डंका तो बहुत दूर की बात है, पीपनी भी ना बज रही कहीं पे, पीपनी भी। पड़ोसी देशों से संबंध तुम्हारे खराब, नेपाल ने भी वोट नहीं की, भूटान ने भी नहीं की। सोचने वाली बात है यार, नेपाल भूटान तक भारत का समर्थन नहीं कर रहा है, चाइना तो करेगा क्यों? और चाइना का चाहे तुम बोल नहीं सकते, पाकिस्तान को तुम रोज बर्बाद कर देते हो। तुम तो बोल रहे हो पाकिस्तान का बिल्कुल ही, पाकिस्तान के अंदर मंदिरों को तोड़ा जाता है, तो फिर यहाँ पे लिस्ट कितनी लंबी बनेगी जो मस्जिदों को तोड़ा जाता है? सोचा है कभी कितनी लंबी लिस्ट बन जाएगी? उसी लंबी लिस्ट का फायदा उठाते हुए पाकिस्तान जीत गया। वो जो तुम करते हो ना, आए दिन मुसलमानों को बर्बाद करते हो, मस्जिदों को ढा देते हो, वह तुम्हारा बुलडोजर बाबा इसकी देन है जो तुम नहीं बन सके यूनेस्को के वाइस प्रेसिडेंट। थोड़ा सोचो, देश के लिए सोचना शुरू करो। इस फर्जी राष्ट्रवाद से, फर्जी अंधभक्ति से बाहर निकलो, बाहर निकलो इससे। देश में और भी बहुत कुछ, बहुत सी जगह हैं। बस तुम्हारे को एक क्रिकेट दिखा दिया जाता, क्रिकेट में खोए रहे तो क्रिकेट में हरा दिया पाकिस्तान को। हराने वाली जगह ये थी, यूनेस्को के वाइस प्रेसिडेंट वाली जगह थी। मुबारक हो भाई पाकिस्तान को, हम बोल दें फिर मुबारक हो पाकिस्तान को यूनेस्को का वाइस प्रेसिडेंट चुने जाने पर। अब तुम कहाँ जाओगे? अगर ऊपर से बैन लगने शुरू हो गए, तुम्हारे को पता है कितने बैन लग जाएँगे? एक बार बैन लगा दिया ना अमेरिका ने कहीं पे, तो तुम पै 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 करते घूमोगे, पै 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 पै। एक तरफ तो तुम कह रहे हो भाई विश्व गुरु, भाई विश्व गुरु फिर वाइस प्रेसिडेंट क्यों नहीं चुना गया हमारा देश? है विश्व गुरु के पास कोई जवाब? बस लगे हुए हैं, फाइटर जेट उड़ा दिया, उड़ा दिया इसने, उसमें जहाज में बैठ कर भी ऐसे हाथ हिला रहा है। बोलो बादलों को टाटा कर रहा है क्या? आदत होगी इसकी, ये नकली ड्रामे करने की आदत हो चुकी है। उससे बड़ी आदत गोदी मीडिया लगी हुई है बस वो जहाज वाला वो सीन दिखाने में। अरे यूनेस्को वाला सीन भी दिखा दो एक बार, ताकि लोगों की थोड़ी बहुत आँखें खुल जाए, लोग इस अंधभक्ति गंधभक्ति से बाहर निकल कर आ जाए, थोड़ी बहुत तो आँखें खुल जाए लोगों की। लेकिन खुलने नहीं देंगे, खुलने नहीं देंगे। थोड़ी सी आँखें खुलती है तभी कोई ना कोई नई फिल्म चला देते हैं, नई फिल्म तभी उसी समय समय रिलीज हो जाती है। यूनेस्को का कौन दिखाएगा एक बार बता दो, कोई दिखाएगा क्या? है हिम्मत दिखाने की गोदी मीडिया के अंदर? पापा नहीं देगा, कोई फंड नहीं देगा पापा, तुम्हारी लंका लग जाएगी, तुम जीरो हो जाओगे, जीरो बटे सन्नाटा। ले जैसे ही इनका पापा चला गया, देखना गोदी मीडिया कैसे कैसे मुद्दे उठाएगी, सरकार से कैसे कैसे सवाल करेगी, फिर देखना इनका तमाशा। तुम्हारे को पता है अब की बार इलाज तुम्हारा भी होगा। अगर सरकार बदली होगी ना, साथ में गोदी मीडिया का इलाज होना चाहिए। जो इन्होंने लोगों के मगज के अंदर ये गंद भर दिया है ना, गंद, इस गंद से बाहर निकलो, बाहर निकलो इस गंद से।
वो बाबा नानक की धरती है, पता है तुम्हारे को बाबा नानक की। उस बाबा नानक की धरती है जिसका आज प्रकाश पर्व तुम सभी मना रहे हो, तुम्हारे प्रधानमंत्री राष्ट्रपति सभी बधाइयां दे रहे हैं ना, उस बाबा नानक की धरती है जिसको तुम डेली बर्बाद करते हो। वो बर्बाद नहीं होगी, क्योंकि बाबा नानक ने ना एकता का वो संदेश दिया था, क्या हिंदू क्या मुस्लिम क्या सिख क्या ईसाई, सब एकता और भाईचारे का जो संदेश बाबा नानक ने दिया था ना, उसी बाबा नानक के संदेश के आधार पर चलते हैं। वहां के आप वीडियो देखोगे ना ननकाना साहिब के, देखते ही रह जाओगे कैसे प्रकाश पर्व मनाया जाता है, आप देखते रह जाओगे। दिखाया क्या गोदी मीडिया, दिखाओ ना एक बार ननकाना साहिब में कितना बड़ा उत्सव हो रहा है, दिखा दो एक बार। पाकिस्तान कहीं पर मदद कर देता वो नहीं दिखाएंगे। हाँ, कोई उधर के नेता ने कोई बयानबाजी कर दी, कोई घटिया बयानबाजी कर दी, या किसी क्रिकेटर ने घटिया बयानबाजी कर दी भारत के ऊपर, वो भाग कर दिखाएंगे ताकि लोगों के दिलों के अंदर नफरत भर जाए, नफरत। एक तरफ तुम बाबा नानक का प्रकाश पर्व मना रहे हो, दूसरी तरफ लोगों के दिमाग में तुम नफरत भर रहे हो। क्यों मनाते हो फिर झूठे मुंह से, क्यों प्रकाश पर्व मनाते हो बाबा नानक का? मत मनाओ, झूठे मुंह से नहीं मनाना है। मनाओ तो सच्चे दिल से मनाओ, मानो किसी को तो सच्चे दिल से मानो। हम मानते हैं अकाल पुरख को, हम मानते हैं बाबा नानक को। बाबा नानक की धरती वाइस प्रेसिडेंट बनी है ना, पाकिस्तान कोई अलग से नहीं आया कि ऊपर से एकदम से अचानक से पाकिस्तान आया था। यही पंजाब का और बंगाल का हिस्सा तोड़ के पाकिस्तान बनाया गया था, वो भी हमारे ही भाई हैं। एक बार गोदी मीडिया मुबारकबाद दे दो, एक बार, एक बार मुबारकबाद दे दो पाकिस्तान को कि पाकिस्तान को मुबारक हो, वाइस प्रेसिडेंट बन गए यूनेस्को के, बोल सकते हो। उसी टाइम समय तुम्हारा बंद हो जाएगा, सारा फंड बंद हो जाएगा, ये भी ध्यान रखना। आएगा समझ में कुछ? नहीं समझ में आएगा। देनी चाहिए मुबारकबाद। कोई भी देश हो तुम बर्बाद कर सकते हो, अगर कोई आबाद हो रहा हो, कोई आगे बढ़ रहा हो ना, तुम उसको नहीं दिखा सकते, उसको तुम दिखा नहीं सकते। यही तुम्हारी छोटी सोच और पैर की मोच कभी आगे बढ़ने नहीं देती, याद रखना इस बात को। और तुम्हारी छोटी सोच भी और तुम्हारे पैर में मोच भी है, तुम एक ही जगह पर अटके हुए हो। बस पापा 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 ने तेजस उड़ा दिया, उड़ा दिया तुम्हारे पापा ने तेजस, पापा ने धज्जियां उड़ा दी इस देश की, देश की अर्थव्यवस्था की धज्जियां उड़ा दी, देश की विदेश नीति की धज्जियां उड़ा दी। ये फर्क होता है। किसी अनपढ़ को अगर ऐसे बिठाओगे ना तो उस अनपढ़ को क्या पता कैसे क्या करना। पाकिस्तान के अंदर तो कोई कूटनीति, पाकिस्तान इतना विदेश नीति इतनी आगे कैसे निकल गई भाई कि यूनेस्को का वाइस प्रेसिडेंट बन गया है? किसी के पास कोई जवाब देना? जवाब, पाकिस्तान कैसे यूनेस्को का वाइस प्रेसिडेंट बन गया, भारत क्यों नहीं बन पाया? इस सवाल का जवाब देना सभी सभी साथियों को राम राम, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना दोस्तों। Official Deepak Foji YouTube channel, बात हक और सच की करेंगे, हक सच की बात हम करेंगे। वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।